हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का हमारे चैनल में फिर से स्वागत है। तो आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि G N S three के अंदर FortiGate firewall को कैसे इंटीग्रेट किया जाता है या कॉन्फ़िगर किया जाता है। तो दोस्तों, नॉर्मली FortiGate firewall integrate करने से पहले एक चीज़ आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि आपका G N S three के साथ आपका मशीन में G N S three V M भी इंटीग्रेट रहना चाहिए। तो जो नॉर्मली जो वर्चुअल अप्लायंस हम लोग इंस्टॉल करते हैं, जैसे कि वो ए से हो सकता है या Fortinet हो सकता है या पालो अल्टो, तो वो जो भी वर्चुअल अप्लायंस रहेगा वो हम लोग वो वीएम के अंदर ही डाल देंगे। तो इधर में देखिए दोस्तों, ये मेरा G N S three V M पहले से ही इंटीग्रेट किया हुआ है और ये मेरा लोकल कंप्यूटर है, ठीक है, मतलब मेरा लोकल कंप्यूटर, ठीक है, जिसके जिसके अंदर मेरा G N S three install किया हुआ है। तो दोस्तों, FortiGate firewall integrate करने से पहले सबसे पहले आपको तीन चीज़ चाहिए। एक है FortiGate firewall का appliance फाइल, जो हम लोग पहले ही डाउनलोड कर चुके हैं G N S three का वेबसाइट से। FortiGate firewall का इमेज, ठीक है, ये दोनों सबसे मेन चीज़ है। और एक चीज़ लगता है कि ये एक कॉन्फ़िगरेशन रहता है, तो हम उसको दिखा देंगे कि कैसे उसको भी डाउनलोड किया जाता है। तो ये तीनों फाइल हम लोग पहले से ही डाउनलोड करके इधर में रखे हुए हैं। तो सबसे पहले आपको दिखा देते हैं G N S three का appliance कहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको G N S three appliance download करना है तो सबसे पहले कहाँ पे जाना होगा, आपको G N S three dot com में जाना होगा, sorry G N S three dot com में जाना पड़ेगा। उधर में आपका यूज़र अकाउंट में आप लॉगिन, आप एक अकाउंट बना लीजिएगा, उधर में लॉगिन कर लीजिएगा। उसके बाद मार्केट प्लेस, उसके बाद अप्लायंस, अप्लायंस में जाके ये वाला सर्च ऑप्शन में जाके आपको टाइप करना पड़ेगा Fortinet या FortiGate। तो इधर में देखिए FortiGate firewall का एप्लीकेंस अप्लायंस फाइल इधर में पहले से ही दिया हुआ है, तो इधर से आप डाउनलोड कर सकते हैं वो अप्लायंस फाइल को। ये FortiGate का वर्चुअल अप्लायंस फाइल है, ठीक है। देखिए इधर में लिखा हुआ है FortiGate virtual appliance offers the same level of advance threat protection features like physical appliance. मतलब जो फिजिकली जो हम लोग डिवाइस को खरीदते हैं, जो हम लोग कॉन्फ़िगर करते हैं, ठीक उसी तरह से हम लोग अगर वर्चुअल अप्लायंस को भी इस्तेमाल करते हैं तो उसके ज़रिए भी हम लोग सीख पाएंगे, कॉन्फ़िगर कर पाएंगे, ठीक है। तो ये फाइल को डाउनलोड कर लेना पड़ेगा, ठीक है, जो हम लोगों ने पहले से ही हम लोग कर चुके हैं। तो दोस्तों इधर में मेरा G N S three का G N S three V M में जो जो वीएम है इधर में पहले से ही FortiGate firewall डाला हुआ है, तो इसको हम लोग डिलीट कर देते हैं। तो डिलीट करने के बाद हम दिखाएंगे कि FortiGate firewall को कैसे इंटीग्रेट करेंगे। तो इंटीग्रेट करने के लिए सबसे पहले फाइल ऑप्शन में जाना पड़ेगा, इंपोर्ट अप्लायंस ऑप्शन में जा सकते हैं आप। तो हम लोग पहले ही जो अप्लायंस फाइल था वो हम लोगों ने डाउनलोड करके रखे हुए थे, तो वो डाउनलोड लोकेशन है मेरा डेस्कटॉप। तो इधर में देखिए ये मेरा अप्लायंस फाइल है जो हम लोगों ने पहले से ही डाउनलोड करके रखे हुए हैं। तो ये अप्लायंस फाइल को हम लोग इधर से चूज़ कर सकते हैं। तो चूज़ करने के बाद देखिए ये वाला जो जो मेरा अप्लायंस है इंस्टॉल कहाँ पे होगा, ये जो वर्चुअल अप्लायंस है ये मेरा बता रहा है कि ये G N S three V M के अंदर इंटीग्रेट होगा, ये रिकमेंडेड है। ठीक है, अगर आप चाहे तो लोकल कंप्यूटर में भी कर सकते हैं, लेकिन G N S three V M में करेंगे तो आपका कंप्यूटर में स्मूथली रन होगा। इसके ये एक तरीका है। और एक तरीका हम आपको बता देते हैं FortiGate firewall को कैसे कर सकते हैं। जैसे कि नॉर्मली हम लोग इधर में क्लिक करते हैं तो राउटर वगैरह का ऑप्शन आता है। तो इधर में अगर हम लोग चूज करते हैं ऑल डिवाइस ऑप्शन को अगर चूज करते हैं तो ऑल डिवाइस में इधर में Fortinet firewall पहले से ही देखिए मेरा दिया हुआ है। अगर इधर से भी आप अगर पहले से इधर में डाला हुआ है इसलिए दिखा रहा है, नहीं डाला होता तो इधर में अप्लायंस फाइल दिखा था, इसको हम लोग चूज कर सकते थे। जैसे कि मान लीजिए इधर में आ, इधर में अवेलेबल अप्लायंस तो इधर में शो नहीं हो रहा है क्योंकि हम लोग पहले ही इंस्टॉल कर चुके हैं। तो ठीक है, छोड़ दीजिए। फाइल में जाके इंपोर्ट अप्लायंस ऑप्शन में जाइए, FortiGate ऑप्शन में जाइए, नेक्स्ट कीजिए। तो ये डिफॉल्ट कीमू बाइनरी लोकेशन जो है उसको जैसा है वैसा ही रहने दीजिए, उसके बाद नेक्स्ट कीजिए। तो इधर मैं बोल रहा है देखिए मेरा पहले से ही FortiGate firewall का जो कॉन्फ़िगरेशन फाइल है या पहले डाला हुआ है मेरा G N S three के वीएम के अंदर। अगर आप फ्रेश इंस्टॉल करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे वो हमको आपको दिखा देते हैं। तो सबसे पहले दो फाइल इधर में रखता है, एक है वर्चुअल अप्लायंस फाइल, ठीक है, Fortinet का, और एक है M T thirty G Q cow two file. तो इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं, इसको चूज करके आप डाउनलोड ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो देखिए सोर्स फोर्ज डॉट नेट एक वेबसाइट ओपन हो जाएगा जहां से आपका जहां से आपका डाउनलोड भी चालू हो जाएगा। इधर से आप वो फाइल को डाउनलोड भी कर सकते हैं। ठीक है, तो हम लोग पहले ही हम लोगों ने ये फाइल को डाउनलोड करके रख चुके हैं। ठीक है, और एक जो फाइल है मेरा मेन फाइल, ठीक है, मेरा जो वर्चुअल अप्लायंस फोर्टी FortiGate का जो मेरा virtual main virtual appliance file है उसको भी हम लोग क्लिक करके अगर हम लोग चाहे तो डाउनलोड में क्लिक करेंगे तो देखिए ये वाला download will redirect you where the required files can be downloaded, मतलब ये एक वेबसाइट में रिडायरेक्ट हो जाएगा, तो उधर से भी हम लोग डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि ये जो मेरा ऑफिशियल वेबसाइट है Fortinet का, उधर में रिडायरेक्ट हो गया है। इधर से जाके हम लोग क्या करेंगे, डाउनलोड ऑप्शन में जाएंगे। देखिए इधर में मैं हम लोगों ने क्या किया, पहले से ही लॉगिन करके रखे हुए हैं। अगर आपका लॉगिन नहीं रहेगा तो इधर में लॉगिन या पहले एक अकाउंट बनाना पड़ेगा। तो अकाउंट आप फ्री में बना सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो डाउनलोड ऑप्शन में जाने के बाद इधर में कौन सा इमेज, वीएम इमेजेस में क्लिक करेंगे तो इधर में ऑप्शन देगा। तो देखिए इधर में बोल रहा है कि कौन सा वाला प्रोडक्ट आप डाउनलोड करना चाहते हैं, तो इधर में हम लोग चूज करेंगे FortiGate। एनालाइजर नहीं, फोर्टी मैनेजर भी नहीं, सिर्फ FortiGate को चूज करेंगे। उसके बाद प्लेटफॉर्म हम लोग इधर में डाल देंगे केवीएम। तो ये वाला इधर में देखिए डाउनलोड का ऑप्शन दे रहा है केवीएम, ठीक है। तो आप चाहे तो ये वाला जिप फाइल जो है, ये वाला फाइल नहीं, ठीक है, ये आप दूसरा फाइल है, ठीक है, इसका एक्सटेंशन थोड़ा अलग है, न्यू डिप्लॉयमेंट FortiGate केवीएम। तो ये K V M dot zip file है, इसको आप डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। तो डाउनलोड करने के बाद एक्सट्रैक्ट कर लीजिए, तो हो जाएगा आपका काम। तो उधर में मिल जाएगा, fifty two point three seven M B का साइज है इसका, ठीक है, जो आप जो हम लोगों ने पहले ही डाउनलोड करके रख चुके हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले दोनों दो फाइल जो हम लोग डाउनलोड करके रख चुके हैं उसको हम लोग इधर में चूज कर देंगे। तो चूज करने से पहले इधर में अलाउ कस्टम फाइल ऑप्शन में आप क्लिक करके रखिए, नहीं तो वो हम लोग जब फाइल को चूज करेंगे तो उसके बाद जब हम नेक्स्ट ऑप्शन करेंगे तो वो नेक्स्ट काम नहीं करेगा। तो ये अलाउ कस्टम फाइल्स का जो ऑप्शन है उसको आप चेक करके रखिए। उसके बाद येस कीजिए। उसके बाद हम लोग दोनों फाइल को इंपोर्ट कर सकते हैं। देखिए पहले से ही इंपोर्ट किया हुआ है, अगर आप चाहते हैं तो इंपोर्ट ऑप्शन में जाके क्लिक कर आ, आपका जो जहाँ पे आप डाउनलोड किए हैं वो वाला फाइल को चूज़ कर सकते हैं। और मेरा जो FortiGate का firewall का जो मेन फाइल है, मेरा वर्चुअल appliance फाइल, उसको भी हम लोग इंपोर्ट करके इधर में से चूज़ कर सकते हैं। चूज़ करने के बाद देखिए इधर में एक आ, आ, इधर में एक नोटिफिकेशन आ रहा है, this is not correct file, M D five checksum, कोई भी प्रॉब्लम नहीं, do you want to accept it, yes कर दीजिए। तो ये आपका वर्चुअल appliance देखिए इंस्टॉल होने लगा है। तो ये मेरा वर्चुअल appliance अभी इंस्टॉल हो गया है। तो एकदम latest version six point two point zero, ठीक है। वर्चुअल appliance दो ही दोनों फाइल इधर में हम लोगों ने G N S three का वीएम के अंदर हम लोग डाल दिए। तो इधर में दिखा रहा है found on G N S three V M. तो उसके बाद नेक्स्ट कीजिए, would you like to install FortiGate, yes, finish. तो देखिए इधर में फिनिश करने के जब भी हम लोग क्लिक करेंगे तो मेरा पहले से ही FortiGate इधर में डाला हुआ था, इसीलिए ये नाम से हम लोग नहीं कर सकते, कोई दूसरा नाम इधर में डालना पड़ेगा। तो हम लोग क्या कर देते हैं, FortiGate हम Fortinet कर देते हैं, ठीक है।
तो देखिए हम लोगों का ये हो गया Fortinet. तो ये कहाँ पे आएगा ये भी हम आपको बता देते हैं। अभी जो फाइल हम लोगों ने इधर में डाल दिए, जो वर्चुअल appliance हम लोगों ने डाल दिए, अगर उसको देखना चाहते हैं तो एडिट प्रेफरेंस, उसके बाद कीमू वीएम ऑप्शन में जाके देखिए ये वाला मेरा Fortinet file है जो हम लोगों ने अभी अभी इंटीग्रेट किए। तो ये मेरा वाला फाइल है, तो इसको जाके आप चेक भी कर सकते हैं एडिट ऑप्शन में जाके क्या कॉन्फ़िगरेशन है, कंसोल कंसोल टाइप क्या रहेगा। तो देखिए ये वाला जो Fortinet का जो वर्चुअल appliance हम लोगों ने डाले हैं, तो इसका रिक्वायरमेंट क्या है, one zero two four M B RAM, ठीक है, मतलब वन जी बी रैम का रिक्वायरमेंट है। और इसका कंसोल टाइप क्या रहेगा, इसको आप वी एन सी कर दीजिए, टेलनेट मत रखिए, ठीक है। तो करने के बाद अप्लाई ओके, ये मेरा integrate G N S three V M के साथ मेरा fourteen Fortinet firewall integrate हो गया। अभी ये कहाँ पे आएगा, ये आएगा सिक्योरिटी appliance के अंदर। तो देखिए ये मेरा वाला Fortinet firewall का फाइल है, मतलब मतलब वर्चुअल appliance जो फाइल हम लोगों ने डाले थे वही है, ये मेरा वर्चुअल appliance है। तो पहले पहले इसको हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। स्टार्ट करने के बाद हम लोग कंसोल ओपन करेंगे। तो देखिए ये वी एन सी से ओपन हो गया। अभी ओपन हो जाने के बाद थोड़ा टाइम वेट करना पड़ेगा, उसके बाद एक लॉगिन प्रॉम्प्ट आएगा, उधर में हम लोग यूजर नेम पासवर्ड डाल के एंटर कर लेंगे। और दोस्तों और एक चीज़ हम बता देते हैं, FortiGate के ऊपर हम लोग कॉन्फ़िगरेशन के ऊपर हम लोग और भी वीडियो बाद में डालेंगे। तो ये नॉर्मल कॉन्फ़िगरेशन, बहुत सारा स्टूडेंट को ये परेशानी होती है, ये दिक्कत होती है कि मान लीजिए हम लोग firewall सीख रहे हैं या करना चाहते हैं तो कैसे उसको घर में जाके प्रैक्टिस करें, क्योंकि देखिए सभी के लिए तो हार्डवेयर डिवाइस अवेलेबल नहीं होता, सभी के लिए वो हम लोग खरीद भी नहीं सकते क्योंकि उसका मार्केट में प्राइस अलग अलग रेट में आता है, ठीक है। तो ये जो नॉर्मल वर्चुअल appliance है, इसके ज़रिए हम लोग घर में बैठ के आराम से Fortinet firewall को हम लोग ट्राई कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर जी एन एस थ्री एक सॉफ्टवेयर है जिसके अंदर आप कोई भी firewall को इंटीग्रेट कर सकते हैं। जैसे कि हम लोग पिछले वीडियो में हम लोग ए से firewall किए थे, इस वीडियो में हम लोग क्या कर रहे हैं Fortinet firewall. उसके बाद में हम लोग पालो अल्टो भी दिखाएंगे कि जी एन एस थ्री के अंदर कैसे पालो अल्टो को भी इंटीग्रेट किया जाता है। और जैसे कि मान लीजिए और भी बहुत सारा firewall मिलता है, जैसे पी एफ सेंस नाम का एक firewall मिलता है, ठीक है, और सोफोज जो मार्केट में सबसे ज़्यादा चल रहा है। तो ये सब चीज़ हम लोग जी एन एस थ्री के अंदर इंटीग्रेट करके उसको प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए ये मेरा लॉगिन प्रॉम्प्ट आ गया। अभी इधर में क्या देना पड़ेगा, यूज़र नेम देना पड़ेगा एडमिन, पासवर्ड कुछ भी नहीं है, तो एंटर कर दीजिए, हम लोग FortiGate में लॉगिन हो गया। अभी अगर आप देखना चाहते हैं कि क्या क्या कमांड हम लोग इधर में डाल सकते हैं तो हेल्प कमांड डालिए, तो नहीं इधर में कोई क्वेश्चन मार्क डाल के देखिए। तो इधर में हम लोग अगर इधर में भी बहुत सारा मोड है, कॉन्फिग, गेट, शो, ठीक है। अगर हम लोग कॉन्फ़िगरेशन मोड में जाना चाहते हैं तो कॉन्फिग, देखिए एंटर कर, आ, कर, करना पड़ेगा। तो ये सब चीज़ हम लोग आपको बाद में दिखाएंगे कि कैसे FortiGate firewall को कॉन्फ़िगर किया जाता है। इसके बाद का जो वीडियो रहेगा उसको उसको हम उसमें हम लोग देखेंगे कि नॉर्मली एक छोटा टोपोलॉजी बना के FortiGate firewall को हम लोग कैसे रिमोटली, मतलब उसका जो रिमोट कंसोल है, मतलब वेब लॉगिन एक्सेस करके उसको कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं। नॉर्मली इसके जरिए ये ये हो गया कमांड प्रॉम्प्ट के जरिए, ठीक है। इसके बाद का जो वीडियो हम लोग बनाएंगे वो हम लोगों ने हम लोग दिखाएंगे, उसमें हम लोग दिखाएंगे कि वेब के द्वारा हम लोग Fortinet firewall को कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं। तो दोस्तों आज का इस वीडियो में इतना ही। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आता है तो please like, share and subscribe my channel and hit the bell icon. Thank you. Thank you for watching my video. Have a good day. Take care. Bye bye. See you in next video.